हेलो एवरीबॉडी गाइस, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करूंगा सबके सब फिट एंड फाइन होंगे। तो फ्रेंड्स एक बार फिर से आप सबका स्वागत है हम सबके यूट्यूब चैनल पे जिसका नाम है Technical Avi. गाइस आज की जो वीडियो है ये होने वाली है candlestick pattern part number 7। जी हाँ, 6 तक अपलोड कर चुका हूँ। हर एक पार्ट में कुछ अलग है, कुछ नया पैटर्न आपको सीखने को ज़रूर मिलेगा। या जो मार्केट के मूवमेंट्स होते हैं ना, मार्केट कब रिवर्सल होगा, यानी कब आपका जो पैटर्न है उसको देख के आप जज कर सकते हैं कि मार्केट चेंज कैसे होने वाला है, ये सारी चीज़ें इन्हीं पार्ट्स में आपको मिलने वाली है। छह पार्ट में छह अलग अलग पैटर्न्स डिस्कस किए हुए हैं, नहीं देखे हैं तो ऊपर आई बटन में आपको लिंक भी मिल जाएगा और प्लेलिस्ट में जाके भी आप चेक कर सकते हैं। मुझसे काफ़ी सारे लोग पूछते हैं कि सर कोई ऐसा प्रोफेशनल कोर्स बताओ, कोई ऐसा पेड कोर्स बताओ जहां पे हम ट्रेडिंग को अच्छे से सीख सके, binary as well as forex. तो यार उन लोगों को बताना चाहूँगा आपको किसी पेड कोर्स में जाने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ ये सीरीज़ को फॉलो कर लो, काफ़ी सारी चीज़ें आपको समझ आ जाएंगी। बाकी आपकी चॉइसेस हैं, there lots of paid courses available in the market, आप जाके चेक कर सकते हैं। सो गाइस आज की वीडियो में यही हम डिस्कस करने वाले हैं द Buddha pattern. तो Buddha Pattern क्या है, ठीक है, इसके बारे में डिस्कस करेंगे, कैसे हम इसको Read कर सकते हैं, जज कर सकते हैं। उससे पहले बता देता हूँ, स्क्रीन पे आप देख रहे हैं हमारा चैनल, तो अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, ठीक है, बेल आइकन को प्रेस नहीं किया है तो कर दो यार, किसका वेट कर रहे हो। Telegram पे ज्वाइन नहीं हुए हो तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा Telegram का, वहां से आप ज्वाइन हो सकते हो। और यहां पे देख सकते हो चैनल के ऊपर भी, चैनल ऐप पे भी मैंने दिया हुआ है Telegram का लिंक, यहां से भी आप ज्वाइन हो सकते हो। वीडियो को लाइक करो और आगे बढ़ते हैं। सो गाइज आज हम बात करने वाले हैं द Buddha Pattern, जो Three Buddha Pattern है उसके बारे में आज हम डिस्कस करने वाले हैं। तो Buddha Pattern क्या होता है, सिर्फ सिर्फ बहुत सिंपल वे में समझाऊंगा, बहुत आसान वे में समझाने वाला हूं आपको, तो ध्यान से सुनना है, क्योंकि यार ये जो कैंडलस्टिक पैटर्न है ना बहुत इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए। ये एक बार आपके दिमाग में बैठ गए ना, और जब भी आप फॉरेक्स के चार्ट को खोलोगे, बाइनरी के चार्ट को खोलोगे लंबे पीरियड के लिए, तो आपको ये पैटर्न्स जरूर दिखेंगे। और जैसे ही आपको ये पैटर्न्स दिखते हैं ना, तो बहुत अच्छे चांसेस होते हैं, यानी 80 प्लस चांसेस होते हैं कि जो ये पैटर्न है इसके बाद रिवर्सल जरूर मिलेगा आपको। तो ये चीजें बहुत अच्छी होती है, तो आप अच्छे से इसको फॉलो करो, it will be important for you. तो गाइज अब आज हम डिस्कस करने वाले हैं वेस्टर्न टेक्निक, ठीक है, ये यहाँ की टेक्निक नहीं है, वेस्टर्न टेक्निक है कैंडलस्टिक चार्ट के ऊपर। तो किस तरीके से काम आती है, देखो एक चीज़ आप मुझसे लोग कहते हैं सर ये चीज़ आप लाइव करके दिखाओ या फिर आप जो है लाइव चार्ट के साथ दिखाओ। तो ये जो भैया देखो आप स्क्रीनशॉट देख पा रहे हो ना, देखो ये एम टी फोर का स्क्रीनशॉट है, यहाँ पे देखेंगे आप ये एम टी फोर का स्क्रीनशॉट चिपकाया हुआ है यहाँ पे। तो ये चीज़ें लाइव ही है, ऐसा नहीं है कि लाइव नहीं है, ये चीज़ लाइव ही है। और मतलब कहने का मतलब चार्ट को उठा के मैंने यहाँ पे स्टिक किया हुआ है, तो ऐसा नहीं है कि लाइव नहीं है, लाइव ही है, ऐसा ही समझो आप, ठीक है। तो अब देखो Buddha Pattern का कैसे हम रिकॉग्नाइज कर सकते हैं कि Buddha Pattern क्या है। तो Buddha Pattern का मतलब देखिए सिंपल सी बात है, जब आपको ये तीन बुद्ध जैसे, यानी ये तीन पिरामिड मिल जाते हैं, वो भी ऊपर की तरफ नहीं नीचे की तरफ, यानी यहाँ पे सिर्फ एक ही पैटर्न है। अगर आपको ये उल्टे मिल जाते हैं तो इसका मतलब है फिर एक्सपोनेंशियली मार्केट इंक्रीज होने वाला है, यानी एक्सपोनेंशियली मार्केट ग्रोथ करने वाला है। ठीक है, कैसे? देखो देखो सिंपल सी बात है, मैंने आपको पहले भी बताया था, जब भी आपको ये पैटर्न मिलता है, राउंड वाला पैटर्न मिलता है, यानी यहां पे देखो आपको एक हैमर मिलता है, डोजी मिलता है, तो मार्केट चेंज हुआ, बिल्कुल मार्केट चेंज हुआ, but in worst case scenarios, देखो हमेशा मैं बताता हूं आपको कि वर्स्ट केस सिनेरियो में चीजें चेंज होती है, वहां पे हमारी स्ट्रेटजीज काम नहीं आती है, वहां पे कुछ भी नहीं काम आता है। तो यहां पे देखोगे जैसे ही मार्केट एकदम डाउनवर्ड ट्रेंड पे है, जैसे ही हमें ये लेफ्ट साइड में एक सर्कल मिलता है, छोटा सा हाफ सर्कल मिलता है, यानी हाफ सर्कल का एक पैटर्न मिलता है, उसके बाद यहां से मार्केट चेंज होता है। इसको आप जज कर सकते हो हैमर और शूटिंग स्टार के मेथड से भी। तो यहां पे देखोगे जैसे ही आता है ना, तो यहां पे देखो चेंज हो गया, हैमर भी है यहां पे, तो यहां पे जैसे ही चेंज होता है, चेंज होने के बाद आपने यहां पे लगा दिया अपवर्ड डायरेक्शन के लिए Trade. तो यहां पे अपवर्ड डायरेक्शन पे यहां पे आने के बाद देखो यहां पे हमें कोई भी एक मेजर पैटर्न नहीं मिलता है कैंडलस्टिक का, जो हमने अभी तक डिस्कस किए हैं। उसके बाद देखो ये डाउनवर्ड डायरेक्शन में चला जाता है, यहां पे आपको एक डोजी मिलता है, डोजी मिलने के बाद ये फिर से अपवर्ड डायरेक्शन में जाता है, देन वापस नीचे आता है, एंड देन हमें एक हैमर मिलता है, देन वापस ये ऊपर की तरफ जाता है, बिल्कुल। लेकिन ये जो पैटर्न है ना, इसको रिकॉग्नाइज कैसे करेंगे? देखो अगर आप यहां पे Trade जो है प्लेस करते हो या एंट्री लेते हो मार्केट के अंदर इस पर्टिकुलर पॉइंट पे, तो आप अपवर्ड डायरेक्शन के लिए लोगे, ऑफकोर्स अपवर्ड डायरेक्शन के लिए लोगे। लेकिन जब आप यहां पे आ जाते हो ना, जब आपका मार्केट इतना नीचे चला जाता है, फिर आप वहां पे यहां पे देखोगे फिर से आप अपवर्ड डायरेक्शन के लिए लोगे। अगर आप यहां पे एंटर करोगे तो आप अपवर्ड डायरेक्शन के लिए लोगे, यहां पे एंटर करोगे हेड पे तो भी आप अपवर्ड डायरेक्शन पे लोगे, और राइट साइड में आप करोगे तो भी अपवर्ड डायरेक्शन में आप प्लेस करोगे, क्योंकि सिनेरियो कुछ इस तरीके का बन रहा है। ठीक है, क्योंकि मैं आपको ऑलरेडी पीछे सिखा चुका हूं कि कैसे हम डोजी हैमर को यूज करके ट्रेंड को रिवर्सल ले सकते हैं, यानी रिवर्सल Trade ले सकते हैं। ठीक है, तो अब, अब क्या है, देखिए यहां पे जैसे अपने को रिवर्सल मिलता है, तो अब यहां पे अगर आप Trade लेते हो, यानी पर्टिकुलर इस प्लेस पे आरएस के ऊपर बात करते हैं, यानी ये देखो यहां पे हमें एक डोजी मिलता है, तो अगर यहां पे आप Trade लेते हो तो यानी कि सपोज कीजिए कि आप यहां पे आपने चार्ट ओपन किया, चार्ट ओपन करने के बाद आप इस प्लेस पे आ जाते हो यहां पे, और यहां पे आपको Trade प्लेस करनी पड़ जाती है। तो यहां पे आप ये पैटर्न आपको जैसे Buddha Pattern मिलेगा तो आप अपवर्ड डायरेक्शन में बिना कुछ सोचे समझे Trade ले लो भाई, आप बहुत ज्यादा चांसेस हैं आपके प्रॉफिट के, तो बिना कुछ सोचे समझे अपवर्ड डायरेक्शन में आपको Trade ले लेनी है। ये पैटर्न जैसे आप रिकॉग्नाइज कर लोगे, कुछ लोग मुझसे पूछते हैं कमेंट करके इन पार्ट्स के नीचे, सर व्हाइट और ब्लैक कैंडल का क्या मतलब है, क्योंकि बाइनरी मार्केट में तो हमें ग्रीन और रेड कैंडल ही मिलती है। तो यार उन लोगों को बता देता हूं कि भाई बाइनरी मार्केट में आपको जो ग्रीन और रेड मिलती है, तो ग्रीन का मतलब है व्हाइट कलर की कैंडल और ब्लैक का मतलब है रेड कलर की कैंडल।
ये व्हाइट एंड रेड में ही क्यों यूज करता हूं कि ये जो चार्ट है ना, ये फॉरेक्स का चार्ट होता है, ये बाइनरी का चार्ट नहीं है। बाइनरी में आप इसे यूज कर सकते हो, लेकिन लॉन्ग टाइम पीरियड पे आप इसे यूज करो, शॉर्ट टाइम पीरियड पे आपको ये पैटर्न ज्यादातर देखने को नहीं मिलेंगे। ये चीजें हैं। बाकी आप बेसिक से अगर ये पार्ट्स को फॉलो कर रहे हो ना तो काफी सारी चीजें सीख गए होंगे एंड आने वाले पार्ट्स में भी सीखोगे। तो ये तो है पैटर्न था हमारा, Three Buddha Pattern है, काफी अच्छा पैटर्न है। हालांकि ये चीज आपको कोई बताएगा नहीं, ये जो पैटर्न है मुझे नहीं लगता इंट्रोड्यूस किया होगा पहले किसी ने, बट आपको इसी एक चैनल पे सब कुछ चीजें मिलने वाली है। कमेंट में हैशटैग Technical Avi लिखना बिल्कुल मत भूलना। और एक चीज बता देता हूं, लाइक कर दो यार वीडियो को भाई के लिए एंड सब्सक्राइब कर दो फर्स्ट टाइम हो चैनल पे, Telegram पे ज्वाइन हो जाओ। उम्मीद करूंगा वीडियो पसंद आई होगी आप लोगों को, ठीक है। एंड मुलाकात करेंगे फर्दर वीडियोस के साथ, एक्साइटिंग वीडियोस के साथ। तब तक के लिए bye and thank you for watching this video till the end.